Hello everyone, good morning to all of you and welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 7 जून और आज की इस वीडियो में हम 7 जून से रिलेटेड करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। और यदि आप लोगों को इस वीडियो की PDF चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आप लोगों को हमारे किसी भी नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में रूसी भाषा दिवस ये कब मनाया गया है? तो ये भी हाल ही में मनाया गया है 6 जून को। और ये दिवस क्यों मनाया जाता है? तो आप सभी जानते हैं यूनाइटेड नेशन यानी कि संयुक्त राष्ट्र की कुल 6 आधिकारिक भाषा हैं, अरबी, रूसी, स्पेनिश, चाइनीज़, इंग्लिश और फ्रेंच। और इनमें से प्रत्येक के इतिहास, कल्चर और विकास के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। तो रूसी भाषा दिवस ये मनाया गया है 6 जून को। और देखिए ये जो दिवस है रूसी भाषा दिवस, ये जो महान रूसी कवि रहे हैं ए एस पुश्किन, इनके जन्म दिवस के मौके पर मनाया जाता है। तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं यूनाइटेड नेशन के बारे में यानी कि संयुक्त राष्ट्र के बारे में। इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 में और इसलिए 24 अक्टूबर को मनाया जाता है यूनाइटेड नेशन डे के रूप में। हेडक्वार्टर स्थित है न्यूयॉर्क में। प्रेजेंट टाइम में इसके महानिदेशक ये हैं एंटोनियो गुटेरस, जो कि हैं पुर्तगाल से। मेंबर कंट्रीज है 193 और 193rd मेंबर है दक्षिणी सूडान। अब यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो 2 जून को मनाया गया है तेलंगाना राज्य स्थापना दिवस। इसके पहले जो 1 जून मनाया गया था तो 1 जून को मनाया गया था वर्ल्ड मिल्क डे और ग्लोबल डे ऑफ पेरेंट्स। 3 जून को मनाया गया है वर्ल्ड बाइसिकल डे। 5 जून को मनाया गया है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे और इसकी थीम रही थी बायोडाइवर्सिटी यानी कि जैव विविधता। कल मैंने आप लोगों के कमेंट्स रीड करे, आप लोगों का कहना है कि इसकी थीम बायोडाइवर्सिटी नहीं है, तो देखिए आप कंफर्म कर लीजिए इसकी थीम बायोडाइवर्सिटी ही है। और अब 6 जून को मनाया गया है रूसी भाषा दिवस। नेक्स्ट है, हाल ही में डब्ल्यू टी ओ में भारत के नए राजदूत कौन बने हैं, यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में। तो इसमें भारत के नए राजदूत बन गए हैं ब्रजेंद्र नवनीत। जो ब्रजेंद्र नवनीत हैं ये तमिलनाडु कैडर के 1999 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं और हाल ही में इन्होंने पीएमओ यानी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में संयुक्त सचिव के रूप में अपना कार्यकाल पूरा किया है और अब वे पीएमआई में राजदूत के रूप में कार्यभार संभालेंगे और ये स्थान लेंगे जे एस दीपक का। इसी क्रम में आप एक और नाम याद रख सकते हैं जो अनवर हुसैन सिख है, ये बनाए गए हैं डब्ल्यू टी ओ में काउंसलर। अनवर हुसैन सिख जो कि हैं 2000 बैच के I R T S officer, तो ये बन गए हैं काउंसलर। अब यदि हम बात करें डब्ल्यू टी ओ की, यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में। हेडक्वार्टर स्थित है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। मेंबर कंट्रीज़ है 164 और प्रेजेंट टाइम में इसके महानिदेशक हैं रॉबर्टे, रॉबर्टो अजेवेदो। और अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point के GK ब्रह्मास्त्र PDF को परचेस नहीं किया है तो इसे आप परचेस कर सकते हैं। और इस मास्टर PDF में हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी, इकोनॉमी और करंट अफेयर के सारे टॉपिक कवर कराए गए हैं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, हाल ही में गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों के लिए फ्री इंटरनेट सुविधा प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? और ये बना है भारत का पहला राज्य, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो ये भी हाल ही में बन गया है केरला। तो देखिए हाल ही में जो केरल राज्य सरकार है इसने के एफ ओ एन, यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म है केरला फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क, इस परियोजना को अपनी ब्रॉडबैंड परियोजना घोषित कर दिया है। और इस परियोजना के तहत केरल में जो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करते हैं उन सभी नागरिकों को फ्री में हाई स्पीड इंटरनेट मिलेगा। और इस तरह जो केरल है ये गरीब लोगों को फ्री में हाई स्पीड ब्रॉडबैंड प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। तो हम मैप में डिस्कस करेंगे केरल को, लेकिन सबसे पहले हम जान लेते हैं उन राज्यों के बारे में जो कि किसी न किसी कारण से पहले स्थान पर रहे हैं। यदि हम बात करें उत्तराखंड की, तो जो उत्तराखंड है ये कृषि भूमि को पट्टे पर देने वाला यानी कि लीज पर देने वाला भारत का पहला राज्य बना है। जो छत्तीसगढ़ है ये मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा रोजगार अवेलेबल कराने वाला भारत का पहला राज्य बना है। जबकि जो मेघालय है ये जल नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है। तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं मैप में केरल को। आप मैप में देख सकते हैं केरल की लोकेशन, ये है केरल। ये किन किन राज्यों के साथ बॉर्डर शेयर कर रहा है? इसके पश्चिम में है अरब सागर। केरल की यदि हम बात करें तो राजधानी है तिरुअनंतपुरम और तिरुअनंतपुरम में ही भारत का पहला स्पेस टेक पार्क स्थापित किया गया है। प्रेजेंट टाइम में यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो ये है पिनरई विजयन। गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। और यदि आप करंट से रिलेट करें तो कुछ समय पहले मैंने आप लोग बताया था, ये दो महीने पहले की ही न्यूज़ है। केरल में ही भारत की पहली सुपर फैब लैब, भारत की पहली सुपर फैब लैब का उद्घाटन किया गया है केरल में ही। नेक्स्ट है, महिला एशियन कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो देखिए हाल ही में जो ए एफ सी है यानी कि एशियाई फुटबॉल परिसंघ, इसने भारत को 2022 के लिए महिला एशियन कप की मेजबानी करने के लिए अलाउ कर दिया है। और 1979 के बाद ऐसा दूसरी बार है जब इस टूर्नामेंट को भारत होस्ट करेगा। तो अब हम जान लेते हैं ए एफ सी के बारे में यानी कि एशियाई फुटबॉल परिसंघ के बारे में। इसकी स्थापना हुई थी 8 मई उन्नीस सौ चौवन में हेडक्वार्टर स्थित है कुआलालंपुर मलेशिया में। मेंबर कंट्रीज है कुल 47 और प्रेजेंट टाइम में इसके अध्यक्ष कौन है? शेख सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा। तो इनका नाम भी आप याद रखेंगे। अब देखिए, यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो 2021 के जो टोक्यो ओलंपिक होंगे, ये होंगे जापान की कैपिटल टोक्यो में। 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप होगा पुरुषों का, इसे होस्ट करेगा कतर। यदि हम बात करें भारत की तो ये महिला एशियन कप 2022 की मेजबानी तो करेगा ही, साथ ही आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप जो कि होगा पुरुषों का 2023 में, इसे होस्ट करेगा अपना देश भारत, जबकि जो महिलाओं का क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा 2021 में, इसे होस्ट करेगा न्यूजीलैंड। तो ये सभी आप याद रखेंगे। आप मैप में देख सकते हैं इंडिया की लोकेशन, ये स्थित है एशिया महाद्वीप में, जो कि है विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप। और कल मैंने आप लोग बताया था जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, यानी कि जो कर्क रेखा है, ये भारत के बीचों बीच से होकर के गुजरती है। इसके नीचे में है इक्वेटर और इसके नीचे है मकर रेखा। और एकमात्र ऐसा महाद्वीप जिस पर से तीनों रेखाएं गुजरती है, ये है अफ्रीका महाद्वीप। लेकिन यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे एशिया के बारे में। तो यहाँ पर आप एक और चीज़ ध्यान दीजिएगा, जहाँ पर मैंने यहाँ पे रेड हाईलाइट किया है, ये है भूमध्य सागर और ये है लाल सागर। तो देखिए, जो भूमध्य सागर है और लाल सागर है, ये दोनों ही एक नहर से जुड़े हुए हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ये है स्वेज नहर। इसकी लोकेशन आप याद रखेंगे, एग्जाम का पार्ट बनता है। नेक्स्ट है, हाल ही में safe online learning in the time of COVID nineteen किताब ये किसके द्वारा लॉन्च की गई है? तो देखिए, इस किताब को भी हाल ही में लॉन्च किया है रमेश पोखरियाल निशंक जी ने। तो देखिए, ये जो किताब है ये एक इन्फॉर्मेशन बुकलेट है और ये बुकलेट ऑनलाइन सुरक्षित रहने के बारे में छात्रों को और शिक्षकों को अवेयर करेगा और ये एनसीईआरटी और यूनेस्को इंडिया के द्वारा बनाया गया है और लॉन्च किया है रमेश पोखरियाल निशंक ने। यदि हम बात करें रमेश पोखरियाल निशंक की, तो ये प्रेजेंट टाइम में हमारे एचआरडी मिनिस्टर हैं, यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्री हैं और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है? हरिद्वार, उत्तराखंड। और देखिए, यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें जो कि कहीं ना कहीं बुक से ही रिलेटेड है, तो हाल ही में जो प्रेजेंट टाइम में हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं, इनके द्वारा एक किताब लॉन्च की गई थी जिसका नाम है कोविड कथा। डॉक्टर हर्षवर्धन, इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है चांदनी चौक, दिल्ली। जो थावरचंद गहलोत हैं, जो कि है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री, इनके द्वारा भी हाल ही में एक किताब लॉन्च की गई थी एग्जाम वॉरियर, इसका ब्रेल एडिशन इसे लॉन्च किया था थावरचंद गहलोत ने। जबकि जो प्रकाश जावड़ेकर जी हैं, इनके द्वारा इंडिया 2020 किताब का इंग्लिश वर्जन और हिंदी वर्जन दोनों ही लॉन्च किया गया था प्रकाश जावड़ेकर जी, जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे सूचना प्रसारण मंत्री हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किस बैंक ने समर स्ट्रीट अभियान की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में की गई है एच डी एफ सी बैंक के द्वारा। तो देखिए, इस अभियान के तहत यदि आप बड़े उपकरण खरीदते हैं तो बड़े उपकरण खरीदने पर आप लोगों को नो कॉस्ट ईएमआई और नो डाउन पेमेंट की फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जाएगी एचडीएफसी बैंक के द्वारा। और ये क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके ऑनलाइन खर्च पर 50% का एक्स्ट्रा रिवॉर्ड पॉइंट तो देगी ही, साथ ही कुछ ब्रांड के प्रोडक्ट पर कैश भी देगी। और यही फैसिलिटी शुरू की है एचडीएफसी बैंक ने। यदि हम बात करें एचडीएफसी बैंक की, यानी कि housing development finance corporation limited, इसकी स्थापना हुई थी 1994 में, हेडक्वार्टर स्थित है मुंबई महाराष्ट्र में। और प्रेजेंट टाइम में इसके एमडी कौन है? तो ये हैं आदित्य पुरी। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत सरकार ने शहरी क्षेत्रों में वन आवरण बढ़ाने के उद्देश्य से किस कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो इसके द्वारा शुरुआत की गई है नगर वन यानी कि शहरी वन कार्यक्रम की। और देखिए ये जो कार्यक्रम है, ये कार्यक्रम देश भर के 200 निगमों और शहरों के साथ शुरू किया गया है। और इस कार्यक्रम का उद्देश्य है कि अगले आने वाले पाँच साल में पूरे भारत में 200 शहरी वन विकसित किए जा सकें। और इसी की शुरुआत की गई है इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा। तो देखिए इसी से कनेक्ट करके हम यदि बाकी ऑप्शन को डिस्कस करें तो कुछ समय पहले ही जो वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट है, वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के द्वारा सेव ग्रीन स्टे क्लीन कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। और किस लिए की गई थी? हरियाली को बढ़ावा देने के लिए। और इसके अंतर्गत एक लाख पेड़ लगाए गए थे वेस्ट बंगाल में। इसी क्रम में जो पौधागिरी अभियान है, इसकी शुरुआत की गई थी हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। और इस अभियान के तहत स्कूली बच्चों द्वारा एक एक पेड़ लगाए गए थे। यदि हम बात करें एक छात्र एक वृक्ष योजना की, तो ये कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। आप ये जो चारों ऑप्शन देख रहे हैं, ये कहीं ना कहीं हरियाली को यानी कि ग्रीनरी को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गए हैं, तो ये सभी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में केंद्र सरकार ने वीज़ा शर्तों के उल्लंघन के मामले में 2550 विदेशी तबलीगी जमातियों को कितने वर्ष तक के लिए भारत आने पर बैन लगा दिया है? तो देखिए अभी हाल ही में जो केंद्र सरकार है, इसने भारत आकर वीज़ा का उल्लंघन करने वाले जो 2550 विदेशी तबलीगी थे, इन्हें बैन किया है 10 साल के लिए। और गृह मंत्रालय के आदेश के अनुसार इन तबलीगियों को आने वाले 10 साल के लिए भारत आने का वीज़ा नहीं जारी किया जाएगा। तो ये आप याद रखेंगे 10 साल। अब यहाँ से इम्पॉर्टेंट है वीज़ा, तो यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म बनती है विजिटर्स इंटरनेशनल स्टे एडमिशन। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो मैंने आप लोगों को बताया भी था कुछ समय पहले ही जो पीवी सिंधु हैं ये बनाई गई हैं वीज़ा की ब्रांड एम्बेसडर। नेक्स्ट है, हाल ही में किस मंत्री ने विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर हैशटैग आई कॉमिट पहल की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में की गई है आर के सिंह के द्वारा। देखिए, जो आर के सिंह है, ये प्रेजेंट टाइम में बिजली और नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा राज्य मंत्री हैं और इन्होंने विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर इस पहल की शुरुआत की है। इस पहल का मुख्य उद्देश्य है कि भविष्य में ऊर्जा दक्षता और नवीकरणीय ऊर्जा और स्थिरता को बढ़ावा मिल सके। इसी के लिए इस पहल की शुरुआत की है आर के सिंह ने। और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है? तो इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है आरा, बिहार। प्रहलाद सिंह पटेल जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे टूरिज्म और कल्चर मिनिस्टर हैं, इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है दमोह, मध्य प्रदेश। गजेंद्र सिंह शेखावत ये हैं जल शक्ति मंत्री और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है जोधपुर, राजस्थान। नरेंद्र सिंह तोमर ये हैं केंद्रीय कृषि मंत्री और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है मुरैना, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है, जनवरी 2021 में यूनिक ट्विन समिट या अद्वितीय ट्विन समिट की मेजबानी किसके द्वारा की जाएगी? तो इसकी मेजबानी की जाएगी डब्ल्यू ई एफ के द्वारा, यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। तो इसके बारे में हम जान लेते हैं। देखिए, इसकी स्थापना की गई थी 1971 में, हेडक्वार्टर स्थित है कोलोन स्विट्जरलैंड में, और प्रेजेंट टाइम में इसके एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन है? तो ये हैं क्लाउड शॉब। देखिए, ये जो समिट आयोजित की जाएगी, इसका आयोजन वर्चुअल माध्यम से किया जाएगा दावोस में, और इसमें विश्व के प्रमुख सरकारी और व्यापारिक नेता पार्टिसिपेट करेंगे, और इसके लिए एक थीम भी डिसाइड की गई है। तो इसकी थीम है द ग्रेट रिसेट, और ये आयोजित की जाएगी जनवरी 2021 में डब्ल्यू ई एफ के द्वारा। अच्छा, अभी मैंने बताया है कि डब्ल्यू ई एफ इसका हेडक्वार्टर स्थित है स्विट्ज़रलैंड में। तो स्विट्ज़रलैंड को हम डिस्कस कर लेते हैं मैप के थ्रू। आप देख रहे हैं ये स्थित है मध्य यूरोप में। स्विट्ज़रलैंड से रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रख सकते हैं। देखिए, यूरोप के खेल का मैदान ये कहा जाता है स्विट्ज़रलैंड को ही। स्विट्ज़रलैंड की यदि हम बात करें तो कैपिटल है बर्न, करेंसी है स्विस फ्रैंक। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में यहाँ के एक टेनिस प्लेयर हैं रोजर्स फेडरर। तो इनसे आप लोगों को कुछ याद आना चाहिए। हाल ही में फोर्ब्स ने विश्व में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले एथलीट की एक लिस्ट जारी की थी, जिसमें कि रोजर्स फेडरर ये हैं टॉप पर, ये बिलोंग करते हैं स्विट्ज़रलैंड से, जबकि इस क्रम में भारत की विराट कोहली ये हैं छाछठवें स्थान पर, और ओवरऑल यदि क्रिकेटर्स की बात की जाए तो ये है पहले स्थान पर। स्विट्ज़रलैंड से रिलेटेड हम और क्या याद रख सकते हैं? यहाँ पर आप देखेंगे जहाँ पर मैंने लाल निशान लगाया है ये है स्पेन, और ये अफ्रीका वाला जो ये पार्ट है ये है मोरक्को। तो स्पेन और मोरक्को ये एक जल संधि के द्वारा अलग हो रहा है और इस जल संधि का नाम है जिब्राल्टर जल संधि। तो देखिए यहाँ पर दो भूभाग अलग हो रहे हैं, स्पेन मोरक्को, और दो महासागर मिल रहे हैं, यानी कि अटलांटिक महासागर और यहाँ पास है भूमध्य सागर। ये दोनों मिल रहे हैं और दो भूभाग अलग हो रहे हैं, तब जाकर के बन रहा है जिब्राल्टर जल संधि। आप मैप में देख भी सकते हैं।
कल मैंने आप लोगों से पूछा था, हाल ही में ब्रिटेन में इंडिया के नेक्स्ट हाई कमीशन कौन बने? तो इसका राइट आंसर था गायत्री कुमार, इन्होंने रिप्लेस किया था रुचि घनश्याम को। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में सैलरी ट्रैकर मोबाइल ऐप जिसका नाम है मेरा वेतन, सॉरी गलती से इसे कल मैंने आप लोगों के सामने मेरा वतन पढ़ दिया था, तो इसके लिए माफ़ कीजिएगा। तो आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि ये ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है। और आज भी यही कहूँगी कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much.